नमस्कार बच्चों, welcome to Education Therapy. बच्चों यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश बोर्ड कक्षा सात विषय विज्ञान में आज विज्ञान विषय का पूरा पाठ्यक्रम देखेंगे और किस हिसाब से हमें अपना सिलेबस ख़त्म करना है वो भी देखेंगे। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सिलेबस देखते हैं, क्या-क्या विषय, क्या-क्या टॉपिक, क्या-क्या चीज़ें हमको पढ़नी है। तो देखिए, पाठ एक यानी इकाई एक जो है उसका नाम है मानव विज्ञान और प्रौद्योगिकी। इसमें हमको मानव विज्ञान, प्रौद्योगिकी, मेनली इन चीज़ों के बारे में जानना है। प्रौद्योगिकी की उपयोगिता क्या है, विकास कैसे हुआ, मानव जीवन में क्या प्रभाव पड़ता है इसका, क्या लाभ है, क्या दुष्प्रभाव है, ये सारी चीज़ें पढ़नी है। सेकंड चैप्टर है हमारा रेशों से वस्त्र तक। तो यहाँ पे पौधे से कौन-कौन से रेशे मिलते हैं, जंतु रेशे क्या होते हैं, ऊन प्रदान करने वाले जंतु क्या हैं, ऊन से या जो रेशम है वो कैसे बनता है, रेशम के कीट का जीवन चक्र क्या है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे दूसरे पार्ट में। तीसरे पार्ट को देखते हैं तो तीसरे पार्ट का नाम है पदार्थ की संरचना एवं प्रकृति। तो पदार्थ के बारे में जानेंगे, पदार्थ की अवस्थाएं जानेंगे, कणों के बारे में, अणुओं के बारे में, परमाणुओं के बारे में, क्या अंतर होता है उनके बारे में, उदासीन एवं उसका दैनिक जीवन में उपयोग क्या होते हैं या उदासीनीकरण जिसको कहते हैं, रासायनिक सूत्र के लाभ क्या होते हैं, ठीक है, अम्ल, क्षार, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे पार्ट तीन में। पार्ट चार देखते हैं। पार्ट चार है भौतिक और रासायनिक परिवर्तन। तो यहाँ पे हमें भौतिक परिवर्तन क्या होते हैं, रासायनिक परिवर्तन क्या होते हैं, दोनों, दोनों के उपयोग, उदाहरण और क्रिस्टलीकरण क्या होता है, ये जानना है। पांचवा पार्ट है हमारा ऊष्मा एवं ताप। तो यहाँ पे हम थर्मामीटर यानी तापमा ताप को कैसे मापते हैं, तो उसके लिए डॉक्टरी थर्मामीटर, प्रयोगशाला थर्मामीटर, दोनों के बीच में क्या अंतर है वो जानना है। ऊष्मा का मापन, उस, उसकी निर्भरता किस किस पे है, द्रवणांक या द्रवणांक जिसको बोलते हैं, क्वथनांक क्या है, इसके बारे में जानेंगे। ऊष्मा का चालन क्या है, क्या प्रक्रियाएं हैं, कितने तरह से ऊष्मा का चालन होता है, वर्गीकरण क्या है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे पार्ट पाँच में। इसके बाद पार्ट छः देखिए, पौधों में पोषण। तो यहाँ पे हम परजीवी पौधे, कीटभक्षी पौधे आदि चीज़ों के बारे में, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, ये सारी चीज़ें देखेंगे। अगला पार्ट सातवां पार्ट है हमारा जंतुओं में पोषण। तो पोषण क्या है, पोषण की आवश्यकता क्या है, मानव में पाचन कैसे होता है, घास खाने वाले जंतुओं में जैसे गाय है तो उसमें पाचन कैसे होता है, एक कोशिकीय जीव हैं जैसे अमीबा, हाइड्रा, ठीक है, पैरामीशियम, ये सब किस तरह से पाचन करते हैं, ये सारी चीज़ें जानेंगे हम पार्ट सात में। पार्ट आठ क्या है, जीवों में श्वसन। जीवों में श्वसन कैसे होता है, जैसे मानव में श्वसन तंत्र क्या है, पौधे में श्वसन कैसे होता है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे चैप्टर एट यानी पाठ आठ में। नौवां पाठ क्या है? जंतुओं एवं पौधों में परिवहन। अब परिवहन का मतलब यहाँ वो ट्रक गाड़ी वाला सिस्टम नहीं है, गाड़ी नहीं चल रही यहाँ पे, बट वही चीज़ है कि इसके अंदर भी पौधों में, जंतुओं में भी सड़क बनी हुई होती है। उस सड़कों पे चलते क्या है, ब्लड जो रक्त होते हैं, रक्त कणिकाएँ होती हैं, श्वसन प्रक्रिया होती है, ये सारी चीज़ें उन सड़कों पे चलती है, जैसे हमारी शरीर की नसें, ठीक है। तो हमें यहाँ पे हमें परिसर, परिसंचरण क्या होता है ये जानना है, परिवहन की आवश्यकता क्या है, रक्त, रक्त वर्ग यानी ब्लड और ब्लड ग्रुप, ब्लड में कितनी रक्त कणिकाएँ होती हैं, जाइलम, फ्लोएम, ये पौधों में इम्पॉर्टेंट क्यों है, क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे पा-, पाठ नौ जो है जंतुओं एवं पौधों में परिवहन। अगला पाठ, पाठ दस, जीवों में उत्सर्जन। उत्सर्जन हमको जानना है, उत्सर्जन क्या होता है, मानव में उत्सर्जन तंत्र क्या है, पौधों में उत्सर्जन तंत्र क्या है, बिंदु स्राव क्या होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें जानेंगे हम पाठ दस में। इसके बाद हमारा आता है पाठ ग्यारह, पौधों में जनन। जनन की विधियाँ क्या है, लैंगिक, अलैंगिक जनन, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं ये हम जानेंगे। चैप्टर ट्वेल्व पाठ बारह, लाभदायक एवं हानिकारक पौधे तथा जंतु। तो कौन से पौधे हमारे लिए फ़ायदेमंद हैं, कौन से जंतु हमारे लिए फ़ायदेमंद हैं, कौन से हानिकारक हैं, तो ये सारी चीज़ें हम इस पाठ में जानेंगे। पाठ तेरह देखते हैं। पाठ तेरह क्या है, भोजन, स्वास्थ्य एवं रोग। तो यहाँ पे हम पोषण के बारे में जानेंगे, बैक्टीरिया से बचाव कैसे करना है, परि-, परिरक्षण की विधि, परिरक्षण मतलब कि जो बचा खुचा खाना होता है हमारे घरों में, हमारे घरों में जब खाना ज़्यादा हो जाता है तो उसको हम किस तरह से सुरक्षित रखें कि वो जल्दी ख़राब ना हो, ठीक है। पाश्चीकरण विधि क्या होती है, दूध को हम कैसे बचा के रख सकते हैं, संचारित रोग, असंचारित रोग, संक्रामक रोग, महामारी, ये सारी क्या चीज़ें होती हैं, ये सब हम जानेंगे पाठ तेरह में। पाठ चौदह देखते हैं। पाठ चौदह क्या है, ध्वनि। यहाँ पे हम ध्वनि के बारे में जानेंगे, ध्वनि क्या है, उसके प्रकार क्या है, वस्तु कंपन कैसे करती है, वस्तु के कंपन करने को ही ध्वनि कहते हैं, कंपन एवं तरंगे क्या होती हैं, क्या दोनों में अंतर है, ठीक है। प्रतिध्वनि क्या होती है या जिसको हम गूंज कहते हैं वो क्या चीज़ होती है, हानिकारक शोर, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे ध्वनि चैप्टर में, ध्वनि पाठ में पढ़ेंगे। पाठ पंद्रह है ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा के प्रकार, ऊर्जा का रूपांतरण, ऊर्जा का ह्रास यानी ऊर्जा का खत्म होना, ये सारी चीज़ें या इनके बारे में जानकारी हम प्राप्त करेंगे ऊर्जा पाठ में। पाठ सोलह देखिए, पाठ सोलह है हमारा प्रकाश।
तो पाठ सोलह प्रकाश है। प्रकाश में हमें बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है। यहाँ पे हमें प्रकाश क्या है, प्रकाश की कितने भा, कितने वर्णों, प्रकाश कितने चीज़ों में विभाजित होता है, कितने रंगों में विभाजित होता है। गोलीय दर्पण यहाँ पे पढ़ना है हमें, समतल दर्पण पढ़ना है। गोलीय दर्पण दो तरह के होते हैं, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, उनके बारे में जानना है। उनमें वक्रता, त्रिज्या, ध्रुव, मुख्य अक्ष, परावर्तन के नियम, ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है प्रकाश पाठ में, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला पाठ आता है पाठ सत्रह, बल एवं यंत्र। बल क्या होता है, बल से क्या प्रभाव होते हैं, बल के प्रकार क्या है, घर्षण बल क्या होता है, लाभ क्या है घर्षण बल के, हानियाँ क्या है, सरल मशीन क्या होती है, उपयोगिता क्या है, मशीनों की देखभाल कैसे, रखरखाव कैसे करना है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे पाठ सत्रह बल एवं यंत्र वाले पाठ में। पाठ अट्ठारह देखिए, स्थिर विद्युत यानी स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, स्टैटिक इलेक्ट्रिक। अब विद्युत आवेश की प्रकृति क्या है, घर्षण द्वारा वस्तुओं में आवेश किया जाना होता है, कैसे होता है, ठीक है। तड़ित एवं तड़ित चालक, आवेशों के प्रकार, कुचालक सुचालक, आवेशों का स्थानांतरण, विद्युत धारा एवं स्थिर विद्युत प्रेरण, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे स्थिर विद्युत वाले पाठ में। पाठ उन्नीस देखते हैं। पाठ उन्नीस है जल। यहाँ हम जल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जल का संरक्षण कैसे करना है, कठोर जल को या जो जल की कठोरता होती है उसे दूर करने के क्या साधन हैं, कैसे हम तो जल की कठोरता दूर कर सकते हैं, जल प्रदूषण की समस्या का समाधान कैसे कर सकते हैं, जल का संगठन, भौतिक एवं रासायनिक गुण जानेंगे जल का हम, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे जल वाले पाठ में। पाठ बीस देखिए, वायु। अब यहाँ वायु के बारे में हम पढ़ेंगे, वायु का संगठन, वायु के अन्य घटक, उनका उपयोग, जल वाष्प क्या होता है, अन्य ठोस कण क्या होते हैं वायु में, ठीक है, अम्ल वर्षा कैसे होती है, क्यों होती है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे वायु में। और हमारा आखिरी पाठ है फिर इसके बाद कंप्यूटर। यहाँ पे हम थोड़ा सा कंप्यूटर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जैसे इनपुट क्या होता है, आउटपुट क्या होता है, यानी इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस क्या होता है, माउस, कीबोर्ड, सीपीयू, मॉनिटर किसे कहते हैं, कंप्यूटर ऑन ऑफ करना सीखेंगे, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का परिचय, सिस्टम एवं अनुप्रयोग यानी एप्लीकेशन, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे कंप्यूटर वाले पाठ में, जो कि हमारे इस किताब का इक्कीस इक्कीसवां पाठ है, ट्वेंटी वन चैप्टर है, यानी लास्ट चैप्टर है। अब इन सभी पाठों को हम किस तरह से ख़त्म करेंगे, यानी हर महीने में हम किस तरह से इन सभी पाठ को ख़त्म करेंगे। पाठ को हम पढ़ेंगे भी, समझेंगे भी, और जिस दिन हम पाठ को पढ़ेंगे उसके अगले दिन हम उस पाठ के जितने भी प्रश्नोत्तर हैं वो हम हल करेंगे। इस क्रम में हम मैं वीडियो बनाता जाऊंगा और आप वीडियो को देखते जाइएगा।
तो देखिए, यहाँ अप्रैल का महीना बीत गया है, इस महीने में तो अभी तक कोई वीडियो नहीं बना है, बट मैं कोशिश करूँगा कि मई के महीने में कम से कम तीन पार्ट तो मैं आपका कवर करा दूँ, ठीक है। तो अप्रैल में ख़त्म हो जाना चाहिए था हमारा पहला पाठ मानव विज्ञान और प्रौद्योगिकी और दूसरा पाठ रेशों से वस्त्र तक। मई महीने में हमारा तीसरा पाठ पदार्थ की संरचना एवं प्रकृति और चौथा पाठ ऊष्मा एवं ताप, यानी अप्रैल और मई को मिला के हमारे चार पार्ट खत्म हो जाने चाहिए थे अब तक, जो कि नहीं हुए हैं, बट मैं मई महीने में कोशिश करूंगा कि कम से कम तीन पार्ट आपको पढ़ा के खत्म कर दूं। बाकी ऊष्मा एवं ताप वाला पार्ट जब आपका जून महीने में ग्रीष्मावकाश चलेगा तब मैं इस पार्ट को भी ख़त्म कर दूंगा। साथ-साथ एक दो पार्ट जुलाई वाले सत्र का भी यहाँ पे मैं ख़त्म कर दूंगा। जुलाई सत्र में हमारा पौधों में पोषण, जंतुओं में पोषण और भौतिक परिवर्तन एवं रासायनिक परिवर्तन वाला पार्ट खत्म हो जाना चाहिए, ये मैं आपका खत्म कर दूंगा। इसके बाद अगस्त में आप देख रहे हैं कि ध्वनि ऊर्जा और यहाँ पे प्रथम सत्र की परीक्षा हो जाएगी, तो ध्वनि और ऊर्जा तक हम यहाँ पे कोशिश करेंगे जुलाई तक ही ख़त्म कर देंगे। अगस्त के पहले सप्ताह तक हम ऊर्जा पाठ तक खत्म कर देंगे। इसके बाद सितंबर में जीवों में श्वसन, पौधों, जंतुओं एवं पौधों में परिवहन। अक्टूबर में प्रकाश चैप्टर हमारा खत्म हो जाना चाहिए। अक्टूबर से पहले ही मैं खत्म कर दूंगा आपका प्रकाश पाठ तक, ठीक है। उसके बाद नवंबर दिसंबर में आपका देख रहे हैं जीवों में उत्सर्जन, जीवों में जनन और लाभदायक एवं हानिकारक पौधे एवं जंतु, ये नवंबर में खत्म हो जाना चाहिए ये तीनों पाठ। दिसंबर में बल एवं यंत्र यानी बल वाला पाठ, भोजन, स्वास्थ्य एवं रोग, और उसके बाद आपकी परीक्षा होगी, तो दिसंबर में ये इतना खत्म हो जाना चाहिए। जनवरी में हमारा जल, वायु और स्थिर विद्युत, और फरवरी में कंप्यूटर वाला यानी लास्ट पार्ट। तो मैं कोशिश करूंगा कि दिसंबर तक आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाए। उसके बाद जनवरी फरवरी हम पूरी तरह से सिर्फ क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे, ठीक है। जनवरी फरवरी हम पूरा रिवीजन करेंगे ताकि आपकी जो तैयारी है वो और अच्छी हो जाए और परीक्षा आप अच्छे से दे पाएँ। तो चलिए, ये था हमारा सिलेबस कक्षा सात का। वीडियोस आपको दो दिन बाद से मिलना शुरू हो जाएगा, तो चैनल के साथ जुड़े रहिए आप लोग और पढ़ाई को एंजॉय करिए। चलिए, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।